नमस्कार। कर्नाटक में सीएम Siddaramaiah और डिप्टी सीएम DK Shivakumar के बीच ढाई ढाई साल वाले फार्मूले के आधार पर मुख्यमंत्री की गद्दी को बांटा गया, लेकिन अब Siddaramaiah गुट ने डीके के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए पूरे पाँच साल तक सीएम गद्दी पर कब्जा बनाए रखने के लिए काम करना शुरू कर दिया है, जिससे कर्नाटक कांग्रेस के विधायकों में आपसी मनमुटाव बढ़ता जा रहा है। कर्नाटक कांग्रेस के विधायकों में मंत्री की गद्दी के साथ साथ मुख्यमंत्री की गद्दी पर भी आपसी गहमा-गहमी शुरू होने लगी है। सीएम Siddaramaiah गुट के विधायकों द्वारा DK Shivakumar को राजस्थान के सचिन पायलट की तरह कर्नाटक कांग्रेस की राजनीति में तवज्जो देनी बंद कर दी गई है, जिससे डीके की राजनीतिक छवि पर विपरीत प्रभाव पड़ता हुआ साफ-साफ दिखाई पड़ रहा है। हालांकि पूर्व में Siddaramaiah गुट के विधायक और मंत्री एमबी पाटिल ने जब अपने बयान में कहा कि कर्नाटक में कोई ढाई ढाई साल वाला फार्मूला नहीं चलेगा, Siddaramaiah ही पूरे पाँच साल तक मुख्यमंत्री रहेंगे और डीके को कांग्रेस आला कमान ने पूरे पाँच साल तक ही डिप्टी सीएम बनाया है, ना कि फिफ्टी फिफ्टी फार्मूले पर सीएम गद्दी को शेयर किया गया है। एमबी पाटिल की इस बयानबाजी के बाद DK Shivakumar ने बीजेपी नेताओं का दरवाजा खटखटाकर मुख्यमंत्री Siddaramaiah और कांग्रेस आलाकमान को एक सख्त संदेश भेज दिया था कि मैं राजस्थान का सचिन पायलट नहीं हूं जो सब कुछ सहन कर लूंगा, मैं मध्य प्रदेश का ज्योतिरादित्य सिंधिया भी बन सकता हूं। हालांकि डीके के इस कदम बाद कांग्रेस आलाकमान और मुख्यमंत्री Siddaramaiah ने डीके की नाराजगियों से दूरी बनाते हुए उनका समाधान करने से किनारा कर लिया। जिस तरह राजस्थान में अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच चल रहे विवाद में कांग्रेस आला कमान ने सचिन पायलट की छवि पर उठे किसी भी सवाल का विरोध करने से किनारा कर लिया, उसी तरह अब कर्नाटक में डीके के साथ किया जा रहा है। ऐसे में DK Shivakumar अब कर्नाटक में दूसरे सचिन पायलट बनेंगे या दूसरे ज्योतिरादित्य सिंधिया जी बनेंगे या दूसरे कैप्टन अमरिंदर सिंह बनेंगे, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन डीके इन सभी बागी नेताओं की तरह अपना कदम जरूर उठाएंगे, क्योंकि डीके ने कर्नाटक कांग्रेस से बगावत के संकेत देने शुरू कर दिए हैं। अब मंत्री पद के लिए कांग्रेसी विधायकों को राजी करने के अलावा डीके को सीएम गद्दी के लिए राजी करना भी एक नया मुद्दा कर्नाटक कांग्रेस में शुरू हो चुका है, जो निकट भविष्य में ही एक विकराल रूप धारण करेगा। डीके की बगावत वाली चर्चाएं यूं ही नहीं हो रही है, बल्कि इसके अनेकों कारण हैं जो डीके को कांग्रेस से बगावत करने के लिए मजबूर कर देंगे। सबसे पहला कारण तो ढाई ढाई साल वाले फार्मूले के आधार पर सीएम गद्दी है। जिस तरह से Siddaramaiah गुट के विधायकों ने माहौल बनाना शुरू किया है, उससे तो ऐसा लग रहा है कि डीके को सिर्फ कांग्रेस आला कमान ने सचिन पायलट और सिंधिया जी की तरह ही मीठी गोली दी है, ना कि ढाई साल बाद सीएम गद्दी पर बैठाया जाएगा। DK Shivakumar को सीएम गद्दी से नीचे कोई पद पसंद नहीं है। ऐसे में कर्नाटक कांग्रेस की Siddaramaiah सरकार में बगावत का बिगुल बजना लाजमी है, क्योंकि पूर्व में भी राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पंजाब, हिमाचल प्रदेश राज्यों के अंदर ढाई ढाई साल वाले फार्मूले को अपनाया गया था कांग्रेस आलाकमान की तरफ से, और इन सभी राज्यों में ये ढाई ढाई साल वाला फार्मूला सुपर डुपर फ्लॉप रहा। सबसे पहले मध्य प्रदेश में कमलनाथ और ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के बीच में जो आपसी बवाल देखा गया और उसकी वजह से सिंधिया जी ने जो कांग्रेस पार्टी को छोड़ करके बीजेपी का दामन थाम लिया और कमलनाथ की सरकार बनने के मात्र एक डेढ़ साल के भीतर ही सिंधिया जी ने बगावत करके कांग्रेस की कमलनाथ सरकार को गिरा दिया और शिवराज सिंह ने नई सरकार बना ली। भारतीय जनता पार्टी की सरकार फिलहाल मध्य प्रदेश में चल रही है। इसी तरह से राजस्थान में अशोक गहलोत और सचिन पायलट का पिछले साढ़े चार साल से जो हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिल रहा है वो भी डीके को एक तरह से बड़ा संदेश दे रहा है। सचिन पायलट ने अब साढ़े चार साल बाद कह सकते हैं कि अपनी खुद की नई पार्टी बनाने का जो एक तरह से ऐलान ही कर दिया है, क्योंकि पिछले दिनों ही कांग्रेस आला कमान ने अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच सुलह कराने की कोशिश की थी, लेकिन सचिन पायलट ने टोंक पहुंचते ही एक कड़ा संदेश कांग्रेस आला कमान को भी भेज दिया और अशोक गहलोत को भी भेज दिया कि वो इस बैठक से सहमत नहीं है। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि राजस्थान और मध्य प्रदेश की तरह ही छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और टी एस सिंह देव के बीच में जो हाई वोल्टेज ड्रामा है वो हर रोज देखने को मिल रहा है। इसी तरह से हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू और रानी प्रतिभा सिंह के बीच में आपसी बवाल चल रहा है। इसी तरह से पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कांग्रेस पार्टी से किनारा करते हुए अपनी खुद की नई पार्टी बना ली, जिसके बाद पंजाब में कांग्रेस पार्टी का खात्मा हो गया, पूरी तरह से नामो निशानी मिट चुका है। अब इन राज्यों के अंदर जो ढाई ढाई साल वाले दूसरी पारी के नेता हैं, जैसे सचिन पायलट हैं या फिर सिंधिया जी हैं या फिर टी एस सिंह देव हैं, ये दूसरी पारी वाले नेता थे जो ढाई साल बाद सीएम गद्दी पर बैठना चाहते थे और इनको बैठाने के लिए कांग्रेस आला कमान ने जो एक तरह से मीठी लॉलीपॉप भी दिया, लेकिन इनको बैठाया नहीं गया। इसी तरह से अब डीके के साथ कर्नाटक में किया जा रहा है। Siddaramaiah को पूरे पांच साल तक सीएम गद्दी पर बैठाए रखा जाएगा और इसको लेकर के Siddaramaiah गुट के विधायकों ने, इनके नेताओं ने, इनके मंत्रियों ने जो बयानबाजी शुरू की है, उससे डीके को अच्छी तरह से समझ में आ गया है कि जिस तरह से राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पंजाब, हिमाचल प्रदेश में जो अपने प्रतिद्वंदी नेता का हाल हुआ है वही डीके का कर्नाटक में होगा। इसलिए डीके ने अब ढाई ढाई साल वाले फार्मूले के आधार पर जो एक, एक तरह से कांग्रेस से बगावत करने का जो निर्णय है वो ले लिया है। दूसरा इसका मुख्य कारण ये रहेगा कि दूसरा डीके गुट के सभी नजदीकी चालीस विधायकों को मंत्री बनाने से दूर रखा गया है। जिनको मंत्री बनाया गया है उनको किसी तरह का मलाईदार मंत्रालय नहीं सौंपा गया है, जो कर्नाटक कांग्रेस में डीके गुट की बगावत का दूसरा मुख्य कारण बनेगा। तीसरा, Siddaramaiah सरकार में सारी पावर डीके से छीनकर कांग्रेस आलाकमान ने मुख्यमंत्री Siddaramaiah को सौंप दी है और ये खुद डीके अपने एक बयान में बोल चुके हैं, जो डीके गुट को रास नहीं आ रहा क्योंकि डीके Siddaramaiah के हाथों की कठपुतली बनकर रह गए हैं। कर्नाटक कांग्रेस में डीके की बगावत का ये तीसरा मुख्य कारण बनेगा। चौथा, DK Shivakumar पर आय से अधिक संपत्ति के आरोप लगे हैं और ईडी सीबीआई की जांच चल रही है। ईडी सीबीआई की इसी जांच वाली आंच से बचने के लिए डीके के पास बीजेपी का दरवाजा खटखटाने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि केंद्र सरकार के हाथों में ईडी सीबीआई की चाबी रहती है। तो ऐसे में डीके द्वारा भारतीय जनता पार्टी का दामन थामना थामा जाता है तो डीके पर चल रही आय से अधिक संपत्ति की जांच में थोड़ी राहत मिलने की उम्मीद हो सकती है। ये डीके द्वारा कर्नाटक कांग्रेस में बगावत करने का चौथा मुख्य कारण बनेगा। पांचवा, Siddaramaiah सरकार द्वारा विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस के लोक लुभावने वादों को जमीनी स्तर पर लागू करने में असफलता का मिलना भी डीके गुट के कांग्रेसी विधायकों में बगावत को जन्म देगा, क्योंकि डीके गुट के विधायकों ने भी धरातल पर जनता जनार्दन से पांच गारंटियों को लेकर लोगों को आश्वस्त किया है और अब इन गारंटियों पर अनेकों शर्तों के साथ कर्नाटक की जनता जनार्दन को Siddaramaiah सरकार द्वारा बेवकूफ़ बनाया गया, तो फिर कर्नाटक कांग्रेस के विधायक अपने राजनीतिक भविष्य को ध्यान में रखते हुए Siddaramaiah सरकार के खिलाफ बगावत का झंडा गाड़ सकते हैं। ऐसे में ये तो सिर्फ वो कारण हैं जो डीके गुट के 40 से ज़्यादा कांग्रेसी विधायक Siddaramaiah सरकार में बगावत कर सकते हैं, लेकिन मंत्री पद की गद्दी को लेकर कांग्रेस के अन्य विधायकों द्वारा भी जमकर हाई वोल्टेज ड्रामा किया जा रहा है, जो सीएम Siddaramaiah की मुख्यमंत्री वाली गद्दी पर संकट के बादल बनकर मंडरा सकते हैं। कर्नाटक में कांग्रेस के लिए अपना किला बचाए रखना इतना आसान नहीं है, क्योंकि विधानसभा चुनाव से ठीक पूर्व बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में शामिल होने वाले पूर्व मुख्यमंत्री जगदीश Shettar और पूर्व उप मुख्यमंत्री लक्ष्मण सावदी ने भी घर वापसी जैसे संकेत देने शुरू कर दिए हैं, क्योंकि दोनों ही नेताओं को Siddaramaiah सरकार के मंत्रिमंडल में शामिल नहीं किया गया है। ऐसे में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री पद पर रहने वाले नेता अब कैसे बिना मंत्री पद के रह सकते हैं? बस यही वो मुख्य कारण रहेगा जो कर्नाटक कांग्रेस के विधायकों में बगावत का बिगुल फूंकेगा। कर्नाटक में कांग्रेस को बहुमत से भी 22 सीटें अधिक मिलने के बाद कांग्रेस आलाकमान ने सर्वप्रथम पुराने कांग्रेसी नेताओं को तवज्जो देकर मंत्री बनाने का फैसला लिया है। इसी कारण जगदीश Shettar और लक्ष्मण सावदी मंत्री पद की लाइन में सबसे पीछे जा चुके हैं, जो इन दोनों नेताओं को रास नहीं आ रहा। लेकिन कांग्रेस के ये नए नवेले नेता बीजेपी के लिए रामबाण साबित हो सकते हैं, क्योंकि बीजेपी अब इन दोनों नेताओं के लिए अपने दरवाजे तभी खोलेगी जब जगदीश Shettar और लक्ष्मण सावदी कर्नाटक कांग्रेस के 30 से 40 विधायकों को अपने साथ लेकर भारतीय जनता पार्टी के दरवाजे तक पहुंचेंगे। घर वापसी का मुख्य कारण यह भी रहेगा कि केंद्र में बीजेपी की सरकार है और 2024 में भी मोदी सरकार के ही रिपीट होने के 101% चांस है। ऐसे में केंद्र की मोदी सरकार में कोई बड़ा पद मिलने की उम्मीद से जगदीश शेट्टार और लक्ष्मण सावदी घर वापसी का फैसला भी कर सकते हैं, लेकिन कांग्रेस में रहकर दोनों ही नेताओं को खाली हाथ ही रहना पड़ेगा, क्योंकि कर्नाटक कांग्रेस के विधायकों में पड़ी आपसी फूट की वजह से Siddaramaiah सरकार का पूरे पाँच साल तक चलना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन सा नजर आ रहा है। और ऊपर से दोनों ही नेताओं को मंत्री भी नहीं बनाया गया है। ऐसे में खाली हाथ रहने और निठल्ले बैठने से अच्छा है जगदीश शेट्टार और लक्ष्मण सावदी घर वापसी कर ले, ताकि उनके ओहदे के अनुसार बीजेपी में कोई अच्छा पद मिल सके। इसलिए जगदीश शेट्टार और लक्ष्मण सावदी ने कर्नाटक कांग्रेस के नाराज विधायकों में सेंधमारी करनी शुरू कर दी है और बीजेपी के ऑपरेशन लोटस की राहों को आसान बनाने के लिए अपने कदम बढ़ा दिए हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के लिए रामबाण साबित हो सकता है। डीके गुट के साथ साथ शेट्टार गुट ने भी अपने अपने टारगेट सेट कर उन्हें कामयाब करने के लिए चालें चलने शुरू कर दी है, जो Siddaramaiah सरकार के लिए घातक साबित हो सकता है, क्योंकि कर्नाटक कांग्रेस के अनेकों विधायकों में पड़ी आपसी फूट की वजह से जो Siddaramaiah सरकार पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। डीके गुट ने भी अब खुलकर कहना शुरू कर दिया है कि वो ढाई साल के बाद सीएम गद्दी पर बैठेंगे, लेकिन डीके गुट की तरफ से जो Sachin Pilot का उदाहरण हो या फिर ज्योतिरादित्य सिंधिया जी का उदाहरण हो, इनको देखा जाए तो वो डीके गुट है कहीं ना कहीं जो कर्नाटक कांग्रेस में Siddaramaiah सरकार के खिलाफ बगावत पर उतर सकता है। और फिलहाल ही सुप्रीम कोर्ट की तरफ से डीके डीके पर जो आय से अधिक संपत्ति का मामला चल रहा है उसको लेकर एक राहत जरूर दी है। कुछ समय के लिए सीबीआई जांच को रोका गया है और उस सीबीआई जांच की आंच से बचने के लिए डीके को अब बीजेपी का दरवाज़ा खटखटाना जरूरी हो चुका है, क्योंकि कहीं ना कहीं केंद्र सरकार के हाथों में जो राष्ट्रीय एजेंसियां होती है, चाहे वो ईडी हो, सीबीआई हो, इनकी जो चाबी है वो कहीं ना कहीं केंद्र सरकार के हाथ में रहती है। और अब जांच की आंच से बचने के लिए डीके को बीजेपी का दरवाज़ा खटखटाना भी जरूरी हो चुका है। लेकिन जिस तरह से कर्नाटक कांग्रेस में आपसी बवाल चल रहा है उस पर असम के मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा कह चुके हैं कि लोकसभा चुनाव 2024 से पहले पहले ही कर्नाटक की Siddaramaiah सरकार गिर जाएगी, क्योंकि इनके नेताओं के बीच में किसी तरह का कोई समन्वय नहीं है। इनके नेता आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं और लोकसभा चुनाव 2024 तक कांग्रेस के ये सभी विधायक, नेता और मंत्री हैं वो एकजुट नहीं रह पाएंगे, जिसकी वजह से कर्नाटक में Siddaramaiah सरकार का गिरना तय है। ऐसे में कर्नाटक की Siddaramaiah सरकार गिरने के अनेकों कारण बन चुके हैं। एक तो डीके गुट सबसे मुख्य कारण रहेगा, जिसमें फिफ्टी फिफ्टी फार्मूले के आधार पर जो सीएम गद्दी को शेयर किया गया कांग्रेस आलाकमान की तरफ से, उसको लेकर के डीके गुट है वो कहीं ना कहीं जो अपने कदम बढ़ाएगा, जो Siddaramaiah गुट को पसंद नहीं आएगा और उसके बाद में दोनों नेताओं के बीच में आपसी मनमुटाव हैं वो देखे जाएंगे। जिस तरह से सचिन पायलट, अशोक गहलोत, कमलनाथ, ज्योतिरादित्य सिंधिया इनके बीच में देखे गए थे। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि आने वाले समय में कर्नाटक कांग्रेस पर संकट के बादल मंडराने तय हैं। फिलहाल जगदीश शेट्टार और लक्ष्मण सावदी के घर वापसी पर हो रही चर्चा पर आपके क्या विचार हैं? क्या DK Shivakumar Karnataka के दूसरे सचिन पायलट बनेंगे या फिर ज्योतिरादित्य सिंधिया जी बनेंगे या फिर कैप्टन अमरिंदर सिंह बनेंगे? इस पर भी आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले बड़ी अपडेट, अगली न्यूज, अगली खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।